Hello everyone, Haryana police Durga Shakti का जैसा आपको पता है कि एग्ज़ाम हो चुका है कल, और उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ को लेके आप लोगों के सामने इस वीडियो के अंदर हम कंप्लीट डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले तो आपको बता दें भाई, टोटल जो वैकेंसी थी दुर्गा शक्ति के लिए वो चार सौ अठानवे वैकेंसी थी और सिर्फ पैंतालीस परसेंट कैंडिडेट ही एग्ज़ाम देने के लिए पहुँचे थे। अगर हम बात करें पचपन परसेंट ऐसे कैंडिडेट थे जिन्होंने फॉर्म तो फिलअप कर दिया लेकिन एग्ज़ाम देने के लिए नहीं पहुँचे भाई। अगर हम बात करें पूरी की पूरी डिटेल के साथ तो सबसे पहले आप लोगों को एक बार वैकेंसी के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। जनरल की जो टोटल वैकेंसी रही वो रही भाई दो सौ बावन वैकेंसी तो जनरल की थी आपकी। अगर हम बात करें एससी की एक सौ पच्चीस वैकेंसी थी और बीसीए की सतानवे वैकेंसी थी और बीसीबी की छप्पन वैकेंसी थी। ईडब्ल्यूएस की अगर हम बात करें तो टोटल सत्तर वैकेंसी थी। इस तरह से आपके टोटल छः सौ अठानवे पोस्ट हो जाती हैं। और एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। टोटल फॉर्म की बात करें तो टोटल जो फॉर्म भरे गए थे वो एक पॉइंट अड़सठ लाख के आसपास फॉर्म भरे गए थे और पैंतालीस परसेंट यानी कि एक पॉइंट अड़सठ लाख का पैंतालीस परसेंट ही कैंडिडेट वहाँ पहुँचा था एग्ज़ाम देने के लिए भाई। अगर हम एक पॉइंट अड़सठ लाख का पैंतालीस परसेंट देखें तो लगभग आपका पिचहत्तर हज़ार समथिंग आपके जो कैंडिडेट थे वो पहुँचे थे आपके एग्ज़ाम देने के लिए। उसके बाद देखते हैं भाई जनरल की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो क्या रही है एस सी बी सी ए की। ये जो हमने कट ऑफ तैयार की है आप लोगों की, ये हमारी पोल से और आप लोगों के जो कमेंट आए थे कमेंट के अकॉर्डिंग, आपके मैसेजेस के अकॉर्डिंग और पेपर का लेवल देखते हुए सारी अच्छे से तैयार की थी। हरियाणा पुलिस मेल कांस्टेबल की भी जो हमने कट ऑफ तैयार की थी वो भी आपकी एग्जैक्ट वही रही थी। मैं आप लोगों को खुश करने के लिए कट ऑफ कम नहीं बताऊंगा, क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारे पीछे वीडियो आई थी उनके अंदर आपको खुश करने के लिए बोला था पैंतालीस कट ऑफ रहेगी, पैंतालीस क्वेश्चन वाले का आ जाएगा, और मैंने फिर भी उस उस टाइम पे भी आपको इक्यावन से बावन क्वेश्चन के आसपास बताई थी एससी के लिए, ठीक है। तो वहाँ पे अगर हम बात करें उसी तरीके से दुर्गा शक्ति की जो एग्जैक्ट कट ऑफ रही थी वो पेपर के लेवल को देखते हुए यहाँ पे एक ही शिफ्ट में पेपर हुआ था और यहाँ पे जो पेपर का लेवल था वो इजी से लेके मॉडरेट लेवल था। सत्तर परसेंट जो पेपर था वो इजी था, बाकी कुछ जो क्वेश्चन थे वो इंडिया जीके और करंट अफेयर को लेके थोड़ा सा टफ था। अदरवाइज कंप्यूटर सब्जेक्ट की बात करें या फिर और हिंदी इंग्लिश किसी भी सब्जेक्ट की बात करें, ओवरऑल पेपर जो था वो ईजी था। Seventy percent, thirty percent moderate level का पेपर था और सिलेबस के अंदर से ही पेपर था, ऐसा नहीं था कि आपका आउट ऑफ सिलेबस था। तो पेपर का लेवल बहुत अच्छा था, ऐसी दिक्कत नहीं रही पेपर के साथ। तो यहाँ पे जो जनरल की एस सी बी सी की कट ऑफ की अगर हम बात करें तो लड़कियों की आजकल जो कट ऑफ है वो अब ऐसा नहीं है कि पहले लड़कियों की पचास पचपन क्वेश्चन ठीक हो जाते थे तो उनका सिलेक्शन हो जाता था। अब लड़कियाँ जो है इस फील्ड के अंदर काफ़ी लंबे समय से तैयारी कर रही हैं और उनकी तैयारी को देखते हुए ये कट ऑफ जो हमने तैयार की है इसके बारे में आप लोगों को बताएंगे भाई। तो देखो यहाँ पे हम बात करते हैं जनरल की कट ऑफ को लेके। सबसे पहले जनरल की जो कट ऑफ है ये आपकी कट ऑफ रहेगी क्वेश्चन की, ठीक है भाई, क्वेश्चन की कट ऑफ रहेगी। एक ही शिफ्ट होने के कारण इसके अंदर ऐसा तो है नहीं कि आपका नॉर्मलाइजेशन होगा, तो नॉर्मलाइजेशन यहाँ पे कुछ होगा नहीं। तो यहाँ पे हम बात करते हैं जनरल की जो लगभग छियासठ से उनहत्तर क्वेश्चन वाला जो जनरल वाला है तो उनका जो है फिजिकल के लिए अपना तैयार रहे भाई, उनका फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दें, क्योंकि इतने क्वेश्चन अगर आपके ठीक हैं अगर आपके, तो आपका बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपका फिजिकल के लिए आ जाएगा। ये हमारी जो कट ऑफ है इसके अंदर हम बात करते हैं एससी कैटेगरी की, तो इकसठ से चौंसठ क्वेश्चन अगर एससी कैटेगरी के अंदर आपके ठीक हैं तो आप अपनी फिजिकल की तैयारी में जुट जाए। और बीसीए की बात करें तो पैंसठ से अड़सठ क्वेश्चन, और हम बात करें बीसीबी की तो बीसीबी के सड़सठ से सत्तर क्वेश्चन, बीसीबी की कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा जाती है। और ईडब्ल्यूएस की जो पहले कट ऑफ जा, जाएगी वो अड़सठ से इकहत्तर जाएगी। ये जो कट ऑफ मैंने तैयार की है आप लोगों के जो जवाब आए थे, जो आप लोगों का जो रिस्पॉन्स रहा था उसके भी आप पे तैयार की है। यहाँ पे देखो पहले जो फाइट होती है आपकी स्क्रूटनी के लिए, ठीक है, स्क्रूटनी के लिए जो भी फाइट होती है यानी कि फिजिकल के लिए जो फाइट होगी आपकी, तो वहाँ पे आपकी जो कैटेगरी होती है वो खुद की कैटेगरी के अंदर ही आपकी कट ऑफ देखी जाती है। फाइनल जो कट ऑफ होती है उसके अंदर जनरल की कट ऑफ ज़्यादा होती है, अभी ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा रहेगी। यहाँ पे अगर हम बात करें कितने कैंडिडेट को बुलाया जा सकता है, तो कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो टोटल जो हमारे लगभग सात गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे भी। तो टोटल कितने गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, सात गुना कैंडिडेट के आसपास बुलाया जाएगा। और हम बात करें वैकेंसी जो सात सौ के आसपास है, सात सौ का अगर हम बात करें सात गुना तो लगभग पाँच हज़ार उनचास सौ अड़तालीस सौ के आसपास जो है कैंडिडेट को बुलाया जाएगा, अड़तालीस सौ से उनचास सौ कैंडिडेट को बुलाया जाएगा आपका फिजिकल के लिए भाई, ठीक है, लगभग सात गुना को बुलाया जाएगा। उसके बाद फिर स्क्रूटनी के ऊपर आपके लगभग साढ़े तीन गुना कैंडिडेट को बुलाया जाएगा भाई। तो इस तरह से आपका पूरा का पूरा प्रोसीजर रहेगा। अब आपको क्या लगता है और आपको कौन सी कैटेगरी है, आपकी कौन सी कैटेगरी के अंदर आपके कितने मार्क्स हैं, तो वो भी आप हमारे चैनल के माध्यम से शेयर कर सकते हैं। और इसी के रिगार्डिंग आपकी जो आंसर की आनी है वो आंसर की के रिगार्डिंग आपको अपडेट चाहिए और रिजल्ट के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट चाहिए आपको, और एग्जाम के सॉल्यूशन से रिगार्डिंग सारी सारी चीज़ें आप लोगों को चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना भाई, आने वाली वीडियो के अंदर आपका जो भी डाउट है वो भी ले लिया जाएगा। Thank you, have a good day.